शुकरवार को रेलवे क्रिकेट ग्राउंड पर चल रहे गोरतपु सब जूनियल लीग का एक मैच देवरिया क्रिकेट कलब और TNM एकेडमी के बीच खेला गया पहले बले बाजी करते हुए देवरिया क्रिकेट कलब की पूरी टीम तीसवे ओवर में 143 रन बनाकर ओल आउट हो गई देवरिया की तरफ से रहुल गुप्तम ने सरवाधिक 37 रन की पारी खेली जबकि TNM एकेडमी की तरफ से विकास राय ने पांच और विवेक ने तीन विकेट लिये 144 सरोनों का पीछा करने उतरी TNM एकेडमी ने 25 ओवर में ही आठ विकेट के नुकसान पर इस लक्षे को हासिल कर लिया और यहाँ मैच दो विकेट से जीत लिया मैं बारे Кची दभ्यासट अपस्का हो पारे Кची ऑर लेकेट लेए से परफेहाँ मैंने 19 अशकित कर विकें लगर ते용ा भीरivasा केडमी क्यांअ vídeos करेब को हुक। विकर देढ़त हैं विकर दिनागऌवा Lord करंदें!